तीस मई साल की सबसे बड़ी अमावस्या, सोमवती अमावस्या, शनि अमावस्या, बना दिव्य दुर्लभ शुभ संयोग। पीपल पर चढ़ा दें ये एक चीज, आपके पितृ करेंगे आपको मालामाल, होगी सभी परेशानियों का अंत। दोस्तों, इस बार 30 मई को सोमवती अमावस्या है। सोमवती अमावस्या को सर्वश्रेष्ठ अमावस्या कहा गया है। शास्त्रों के अनुसार सोमवती अमावस्या पर किए गए पूजन उपाय, स्नान दान, श्राद्ध तर्पण अन्य अमावस्या की तुलना में कई लाख गुना अधिक पुण्य फलदायी होते हैं। सूर्य ग्रहण के दौरान कुरुक्षेत्र में जो पुण्य फल प्राप्त होता है, वही सोमवती अमावस्या पर भी प्राप्त होता है। यह अमावस्या भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही भगवान शिव, माँ पार्वती और पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। सोमवती अमावस्या पर पीपल वृक्ष का पूजन अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से सभी देवी देवताओं के साथ ही पितरों की भी कृपा प्राप्त होती है। साथ ही इस बार 30 मई को सोमवती अमावस्या और शनि जयंती भी है। तो इसे बार चूंकि अमावस्या के दिन ही शनिदेव का जन्म हुआ था, इसलिए इसे शनि अमावस्या भी कहा जा रहा है। सुहागिन महिलाएं इस दिन भगवान शिव, माता पार्वती के साथ पीपल वृक्ष का पूजन करती हैं तो उन्हें अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त होता है। इस बार सोमवती अमावस्या ज्येष्ठ मास के ज्येष्ठ अमावस्या के दिन है, यानी कि ज्येष्ठ अमावस्या के दिन शनिदेव का जन्म हुआ था, इसलिए इसे शनि अमावस्या भी कहा जाता है। शनि अमावस्या के दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है। इस दिन पितरों के निमित्त श्राद्ध तर्पण और पिंडदान करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है और पितृ प्रसन्न होकर अपना आशीर्वाद प्रदान करते हैं। इस दिन पितरों के निमित्त काले तिल, भोजन, वस्त्र इत्यादि का दान करने से पितृ तृप्त होते हैं और आपके परिजनों को आशीर्वाद देते हैं, जिससे पितृदोष दूर हो जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस अमावस्या पर पीपल वृक्ष पर चढ़ा देते हैं तो इससे आपको भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही पितरों की भी कृपा प्राप्त होगी। भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से घर में सुख समृद्धि आएगी। पितरों की कृपा से कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होंगी, साथ ही बिगड़े काम भी बनने लग जाएंगे। पितृदोष से मुक्ति मिलेगी। सभी देवी देवताओं के साथ शनिदेव की भी कृपा प्राप्त होगी और शनिदेव से संबंधित दोष जैसे कि शनि की ढैया, साढ़े साती से भी राहत मिलेगी। दोस्तों, इस बार की सोमवती अमावस्या और भी ज़्यादा खास है, क्योंकि इस बार पूरे 30 वर्षों के बाद ग्रह नक्षत्रों के अद्भुत संयोग के निर्माण के साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। इन दुर्लभ संयोगों में किए गए पूजन और उपाय जल्दी सिद्ध हो जाएंगे। अमावस्या के इस शुभ संयोग पर पीपल वृक्ष की पूजन करने के लिए एक जल का पात्र तैयार करें। इसके लिए आप एक तांबे का लोटा लें और उसमें शुद्ध जल लें। शुद्ध जल लेने के बाद इस लोटे में आप यानी कि एक चुटकी काला तिल डाल लें और एक चुटकी काला तिल डालने के बाद थोड़ा सा आप इसमें यानी कि दूध डाल लें हल्का सा और फिर आप इसे ले जाकर सीधे पीपल वृक्ष पर आप यानी कि तीन बार परिक्रमा करें। अपने पहले पीपल वृक्ष की तीन बार परिक्रमा करें, फिर पीपल वृक्ष पर इस जल को चढ़ा दें। दोस्तों, आपको पीपल वृक्ष पर वही पर पूजा करना जिसकी पूजा सदैव होती है, यानी कि पीपल वृक्ष आपके आसपास होगा या फिर मंदिर पे होगा, जिसकी पूजा सदैव होती हो, आपको उस पीपल वृक्ष की पूजा नहीं करना है जहाँ पर कभी भी पीपल वृक्ष की पूजा ना होती हो। तो ध्यान रखिए, पीपल के वृक्ष आपके आसपास हो या फिर आप किसी मंदिर के पास जाएँ और इस लोटे में काला तिल और थोड़ा सा दूध मिला के और थोड़ा सा इसमें गंगा जल भी डाल लें इस लोटे में, और यह लोटे को ले जाकर चुपचाप आप यानी कि पीपल वृक्ष पर आप चढ़ा देते हैं, यानी कि चढ़ा दें। ऐसा करने से आपके पितृ आपको करेंगे माला माल और होगी सभी परेशानियों का अंत। लेकिन जल चढ़ाते समय आपको अपनी मनोकामना जरूर बोलनी है। आपके मन की जो भी मनोकामना है, आपके जो भी कार्य हैं, सिद्धि कार्य के लिए, नौकरी प्राप्त करने के लिए, बिजनेस व्यापार में तरक्की के लिए और मान सम्मान की प्राप्ति और कारोबार को बढ़ाने के लिए, वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने के लिए, हर प्रकार की समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए, शत्रुओं से मुक्ति पाने के लिए, सभी कष्टों से मुक्ति पाने के लिए आपको मनोकामना जरूर बोलना है। और पीपल वृक्ष की आप तीन बार या फिर आप ग्यारह बार परिक्रमा करें। वैसे सोमवती अमावस्या के दिन आप पीपल वृक्ष की परिक्रमा 108 बार भी कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यानी कि इस दिन सूत यानी कि जरूर बांधें, अगर हो सके तो, अगर आप व्रत रखते हैं तो, नहीं तो आप ये जल जरूर चढ़ा दें। जल चढ़ाने के बाद अपनी मनोकामना बोलें और फिर आप अगर आपने जो लोटे में यानी कि जल देते समय जो बच जाता है काला तिल उसमें रह जाता है, उस काले तिल को आप निकाल कर पीपल वृक्ष पर जरूर रख दें, वहीं उनकी जड़ पे रख दें। दोस्तों, ऐसा करने से भी आपको असीम कृपा पितरों की प्राप्त होती है। पितृ प्रसन्न होकर आपको देते हैं आशीर्वाद और आपके कष्टों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन आपको पीपल वृक्ष की पूजा करने से आपके पितृ आपको आशीर्वाद तो देते हैं, साथ ही साथ आपके पूर्वजों की कृपा प्राप्त होती है और भगवान लक्ष्मी नारायण की भी कृपा प्राप्त होती है। भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से आपके कष्टों से जो परेशानियां हैं वो कष्ट दूर हो जाते हैं। दोस्तों, इस दिन आपको थोड़े से काले तिल लेकर जाना है और काले तिल को अपनी मनोकामना बोलते हुए पीपल वृक्ष पर आप चढ़ा देना है, या फिर आप चाहें तो एक काले कपड़े ले लें। काले कपड़े में पीले यानी कि काले कपड़े में आप इसमें एक चुटकी काला तिल डाल लें, एक रुपये का सिक्का डाल लें और इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा यानी कि हल्दी की एक गांठ भी डाल लें या फिर पांच गांठ डाल लें और फिर इस यानी कि इस पोटली को ले जाकर पीपल वृक्ष पर चढ़ा दें और अपनी मनोकामना बोलते हुए आपको वहीं पर इसे रखकर चले आना है। यकीन मानिए आपको कुछ ही दिनों के अंदर आपके धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी, अनेकों प्रकार के लाभ होंगे। तो पीपल वृक्ष पर आपको यानी कि कुछ चढ़ाएं या ना चढ़ाएं, एक लोटा जल जरूर चढ़ा दें, लेकिन एक लोटे जल में काला तिल, थोड़ा सा गंगा जल और दूध जरूर मिलाकर आप चढ़ा दें।
ऐसा करने से आपके पितृ आपको करेंगे मालामाल, पितृदेवों की कृपा बरसेगी और आपके जीवन में अनेकों प्रकार की सुख सुविधाएं आएंगी और भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त होगी, माता लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होगी, सती शनिदेव भी प्रसन्न होंगे। तो दोस्तों ये छोटे छोटे उपाय जरूर करिएगा इस बार की सोमवती अमावस्या के दिन। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।